सोच का इफ़ेक्ट हमारी बॉडी के हर हिस्से पर आता है, आपको पता है? आप जो जो सोचते जाते हैं वो बॉडी को बहुत इम्पैक्ट करता है। हमारी बॉडी पाँच तत्वों से बनी है। कुछ समय पहले एक जापानीज साइंटिस्ट है, उसका पूरा यूट्यूब पर आप देख भी सकते हैं, इमोटो करके। उन्होंने पानी के ऊपर एक एक्सपेरिमेंट किया था। उन्होंने ना डैम से, एक सेम डैम से दो पानी के सैंपल निकाले और उस पानी के सैंपल को उन्होंने एक ऐसी जगह पर रखा जहाँ से बहुत लोग गुजरते थे। और बहुत सिंपल एक्सपेरिमेंट उन्होंने किया। एक पानी के सैंपल के ऊपर उन्होंने, पहले तो दोनों सैंपल सेम थे तो उसका एक फोटो निकाला, क्रिस्टलाइन फॉर्म का माइक्रोस्कोप से फोटो निकाला। फिर उस पानी को, सैंपल को वहाँ रख दिया जहाँ से बहुत लोग गुजरते थे। उन्होंने एक पानी के सैंपल के ऊपर लिखा हिटलर, दूसरे के ऊपर लिखा मदर टेरेसा। बॉटल में डालकर ये कर दिया, म्यूजियम जैसे में रख दिया या मेट्रो स्टेशन पे रख दिया जहाँ लोगों का बहुत आना जाना था। अब जैसे ही लोगों ने पढ़ा हिटलर तो मन में क्या संकल्प आएँगे? क्या नेगेटिव में भी कैसा था? हेट्रेड, गुस्सा, डिक्टेटर, ये सब। जैसे ही पढ़ा Mother Teresa, kind, loving, peaceful, तो हमने शब्द पढ़ा, हमारे मन में संकल्प उठा। जो संकल्प उठा उससे वाइब्रेशन क्रिएट हुआ, वो वापस किस पर गया, इम्पैक्ट किया पानी को। दो तीन दिन ऐसा एक्सपेरिमेंट करने के बाद उन्होंने वापस उसका फोटो खींचा और जब उन्होंने वापस फोटो खींचा तो उन्होंने देखा जिस पानी के ऊपर हिटलर लिखा था उस पर ऐसे काले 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 धब्बे थे और जिस पर मदर टेरेसा लिखा था उसका बहुत सुंदर क्रिस्टलाइन, बहुत सुंदर फॉर्मेशन बनकर निकला। फिर उन्होंने एक और एक्सपेरिमेंट किया, एक के ऊपर लिखा आई हेट यू, दूसरे के ऊपर लिखा आई love यू, फिर ऐसे किया, फिर देखा दोनों में फर्क, फिर किसी के ऊपर लिखा थैंक यू, फिर किसी के ऊपर लिखा सॉरी। ऐसे उन्होंने मल्टीपल एक्सपेरिमेंट्स किए। जो आप देखें, आप केवल डालेंगे ना इमोटो वाटर एक्सपेरिमेंट तो वो सारा का सारा खुलकर आ जाएगा। चाहेगा तो यहाँ भी आपको स्क्रीन पर दिखा देंगे, बहुत इजीली अवेलेबल है। और फिर उस सारे के सारे एक्सपेरिमेंट का जो रिजल्ट था, उन्होंने कहा हमारी सोच से जो वाइब्रेशन निकलता है उसका इम्पैक्ट किसके ऊपर पड़ता है? पानी के ऊपर। जो हमारी सोच है उससे जो वाइब्रेशन निकलता है उसका इम्पैक्ट किसके ऊपर पड़ता है? पानी के ऊपर। हमारा शरीर कितने परसेंट पानी है? तो वो उस पानी पर तो बाहर पर इम्पैक्ट पड़ेगा, लेकिन हमारी हर सोच का पहले इम्पैक्ट किस पर पड़ेगा? हमारे शरीर पर। इसलिए पहले के ज़माने में घर के बड़े कहते थे जैसा पानी वैसी वाणी। नहीं तो क्या कनेक्शन क्या है? जैसा पानी वैसी वाणी, जैसा अन्न क्योंकि वो चीज़ें आपकी एनर्जी को क्या करती हैं? अब्जॉर्ब कर लेती है। कहते थे शहर का तो पानी खराब है, कहते थे कि नहीं कहते थे? तो शहर, क्योंकि उस शहर में नेगेटिविटी है, उस शहर में stress है, उस शहर, तो वो शहर के पानी को कहते थे पानी खराब है। पानी, लोग किसी के घर का पानी भी नहीं पीते थे पहले, होता था ना किसी के घर का, क्योंकि किसी के घर का पानी नहीं पीना होता, किसी के घर का पानी पीना माना उसके घर की जो एनर्जी है वो सारी की सारी किसमें अब्जॉर्ब्ड है? पानी में। तो पानी पीना नहीं है, उसके घर की एनर्जी को अब्जॉर्ब करना है। इसलिए तो पानी का इतना महत्व होता है कि जिस पानी का हम भोग लगा देते हैं मंदिर में, तो फिर वो क्या बन जाता है? वो चरणामृत बन जाता है। फिर उसका जरा सा भी आप क्या करेंगे, उसको इतना लेंगे, प्रसाद की तरह लेंगे, कोई बीमार होगा तो कहेंगे क्यों उस, उस पानी के अंदर एनर्जी कौन सी है? Positive energy. गंगा जल का लोग इतना महत्व क्यों करते हैं? सब बॉटल भर भर के अपने घर ले जाते हैं कि नहीं? क्योंकि वो गंगा के किनारे सारा दिन क्या होता है? आरती है, पूजा है, पाठ है, भजन है, यही सब तो हो रहा है। अब जब सारा दिन वहां पे positive एनर्जी है तो वो किस में अब्जॉर्ब हो जाती है? पानी में। तो वो पानी जब आप पीते हैं तो उसका इम्पैक्ट आपकी बॉडी और हेल्थ में दिखाई देने लगता है। अब हम कहाँ तक ये पानी लेने जाएंगे? इससे तुम अपने घर के पानी को चार्ज कर लेना। और अपने घर के पानी को चार्ज करना माना किसको चार्ज करना? हमारे घर में कुछ ऐसा नहीं चलना चाहिए जिसमें फियर है, वायलेंस है, एंजाइटी है। हमारा घर मंदिर की तरह होना चाहिए। हमारे घर में ऐसी पार्टीज नहीं हो सकती कि सब आए, इधर उधर की बातें करें, इसका परचिंतन करें, इसकी नेगेटिविटी करें, ऐसा सब। ये घर है, हमारा घर है। और जैसे हमारे घर का वायुमंडल होगा वैसी हमारी मन की स्थिति होगी, जैसे हमारी मन की स्थिति होगी वैसे बच्चों की पढ़ाई होगी, वैसे ऑफिस में हमारी प्रोडक्टिविटी होगी। घर और मंदिर अलग नहीं हो सकते। घर में मंदिर नहीं बनाना है, घर को मंदिर बनाना है। एक है घर में मंदिर बनाना, दूसरा है घर को मंदिर बनाना। और घर को मंदिर बनाने के लिए सिर्फ क्या करना है? जो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, बोल रहे हैं, उसकी क्वालिटी को थोड़ा सा क्या करना है, वैसा करना है जो आपकी कॉन्शियसनेस को ऊपर उठाए।